नमस्कार, RKDANGI चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करें कि ncvt mis portal पर अगर ट्रेनी वेरिफिकेशन आपका छूट गया है या एपीआई से डाटा ट्रांसफ़र नहीं किया है कुछ बच्चों का, तो आप ज़रूर कर लें। एक नया शेड्यूल जारी किया, ये फाइनल शेड्यूल है, ये थर्ड शेड्यूल है। इसमें आप ज़रूर चेक कर लें कि आपका कोई बच्चा जिसको एडमिशन आपने दिया है अपने आईटीआई में, चाहे गवर्नमेंट आईटीआई हो प्राइवेट आईटीआई हो, वो बच्चा अगर ncvt mis portal पर नहीं दिख रहा है, उसका नाम, उसका टीआर नंबर भी नहीं दिख रहा है, रजिस्ट्रेशन भी अगर नहीं दिख रहा है, तो आप ये वीडियो पूरा देखें। और साथ ही साथ ट्रेनी वेरिफिकेशन से रिलेटेड अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे how to do trainee verification अब I RKDANGI, तो फिर आपको वीडियो मिल जाएगा। और ये वीडियो आप पूरा देखिएगा। ये मैं आपको शेड्यूल बता देता हूँ। बच्चे आपके 21-22 और 21-23, 21-22 वन ईयर ट्रेड और 21-23 टू ईयर ट्रेड, तीसरा शेड्यूल है। इसकी मैं बता देता हूँ आपको। एपीआई एपीआई डाटा ट्रांसफ़र मतलब एक एडमिशन पोर्टल रहता है हर राज्य का, वहाँ से ncvt mis portal पर एपीआई लिंक के जरिए डाटा ट्रांसफ़र होता है। ये चीज़ अगर आपके कुछ बच्चे अभी एमआईएस पोर्टल पर नहीं शो हो रहे हैं तो फिर ये चीज़ आप सबसे पहले कर लें। इसके लिए भी डेट वही है, 6 मई से 16 मई के बीच में ये खोला जा रहा है। अब आ जाता है सेकंड, अगर आपने डिस्चार्ज कर दिया है, कोई भी कारण हो आपका, आप सेकंड नंबर का पॉइंट है ट्रेनी वेरिफिकेशन। ट्रेनी वेरिफिकेशन आप क्या करते हैं, एपीआई से जब डाटा ट्रांसफ़र करते हैं तो हर बच्चे का एक TR number, temporary registration number generate होता है। उस टीआर नंबर की हेल्प से आपको ट्रेनी वेरिफिकेशन करना रहता है। या तो बच्चों से खुद कराएं आप, टीआर नंबर उनको दे दें, उनकी डिटेल दे दें, उनका नाम, फादर का नाम, डेट ऑफ बर्थ दे दें, वो सही से फिल करें। ट्रेनी वेरिफिकेशन टैब से वो क्लिक करके वहाँ से उनको जब वो वेरिफिकेशन कर देते हैं, वेरिफिकेशन में एक उनके नंबर पर ओटीपी आता है, जब वो ओके कर देते हैं, फिर आपको क्या करना रहता है, जब बच्चे ने ट्रेनी वेरिफिकेशन कर दिया और बच्चे के बिहाफ में आप नहीं कर लिया, फिर आपको करना रहता है अप्रूव। तो अप्रूवर आईडी आपकी जो रहती है, एक क्रिएटर आईडी रहती है, एक अप्रूवर आईडी। अप्रूवर आईडी पे आप देखेंगे अप्रूव का एक टैब बना रहता है अप्रूव, वहाँ पर आपको जाना है, अप्रूव पर क्लिक करना है और आपको कहाँ देखना है, लिस्ट देखना है बच्चे की। ट्रेड वाइज आप सिलेक्ट करेंगे ट्रेड, जैसे computer operator, programming assistant, COPA या इलेक्ट्रीशियन, तो बच्चों की लिस्ट आ जाएगी जिन लोगों ने वेरिफिकेशन कर दिया है। वहाँ से आप जैसे ही अप्रूव करेंगे तो बच्चे का टीआर नंबर के बगल में सेकंड कॉलम में एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, जो कि आर टू वन से स्टार्ट होता है। तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जनरेट हो गया, इसका मतलब बच्चा एमआईएस पोर्टल पर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो गया है। और अगर आपका नंबर जनरेट नहीं हुआ है, इसका मतलब बच्चे का या तो ट्रेनी वेरिफिकेशन नहीं किया गया है आपके द्वारा या बच्चे के द्वारा, तो फिर आप वो करा लें और आप अप्रूवर आईडी से अप्रूव जरूर कर दें। जब तक आप अप्रूव नहीं करेंगे तब तक बच्चे का रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट नहीं होगा। तो ये आप समझ लें, इसके लिए एक बार फिर से पोर्टल खोला गया है, तो ये सभी कर लें। और साथियों, चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दें। और साथ ही साथ वो बच्चे जिनको अभी तक अपना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला है आर टू वन वाला, तो वो तुरंत आईटीआई को बोल दें, ये वीडियो बता दें कि अगर उन्होंने अप्रूव करना रह गया है या आपने वेरिफिकेशन ही नहीं किया है। वेरिफिकेशन कैसे करते हैं इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, ITI trainee verification R K Dangi से सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से सर्च कर लें। वो वीडियो हमारा काफ़ी चलता है, रैंक कर रहा है, यूट्यूब पर भी आप सर्च करेंगे तो पहले या दूसरे नंबर पर वो वीडियो मेरा ही मिलेगा अगर आप ट्रेनी वेरिफिकेशन सर्च करेंगे तो। अब एक चीज़ ये हो जा रही है, अब आप देखिएगा कि जब हम ये वेरिफिकेशन अगर नहीं करेंगे आप तो परीक्षा में आप नहीं बैठाएंगे, मैंने ये आपको बता दिया है। आप जब तक ट्रेनी वेरिफिकेशन और ट्रेनी का वेरिफिकेशन के बाद अगर अप्रूवर नहीं हुआ है तो आप नहीं बैठ पाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट आप दिमाग में रख लें। तो आप चेक कर लें, आपका अगर रजिस्ट्रेशन नंबर आर टू वन बारह नहीं मिला है तो आप आईटीआई से तुरंत संपर्क कर लें। अब किस कारण से नहीं मिला, या तो फिर आपका एपीआई से डाटा ट्रांसफ़र नहीं हुआ होगा, या हो गया होगा तो फिर आपका वेरिफिकेशन नहीं हुआ होगा, और वेरिफिकेशन अगर नहीं हुआ हो, हो गया होगा तो फिर आपका अप्रूवर आईडी से अप्रूव नहीं किया गया होगा। ये चीज़ ज़रूर कर लें क्लियर। और दोस्तों इस वीडियो को हर उस बच्चे तक जो आईटीआई में पढ़ रहा है उस तक आपको पहुँचाना है। आप अपने स्टेटस पर, ग्रुप पर सभी जगह शेयर कर दें, जिससे कि कोई भी आपका साथी दोस्त परीक्षा से वंचित ना रह जाए। इसलिए ये मैंने वीडियो बना दिया। ये अंतिम मौका है वेरिफिकेशन का और अप्रूव करने का। तो जाके तो ये वीडियो देख के वो अपने आईटीआई के जो भी ऑनर है उन सबसे संपर्क कर लेगा अगर उसको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला है। और साथ ही साथ दोस्तों हमारा RK Dangi Telegram channel है, वो भी ज्वाइन कर लें, जिससे कि हम वहाँ पर भी अपडेट देते रहते हैं समय समय पर। जाते जाते वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।